बिल्कुल भैया जी बन के आए हैं आज आप।
जी जी, पूरा गमछा वमछा और पूरा भैया जी की तरह से आया हूँ मैं आपके दरवाजे पे।
इसमें आपकी रॉबिन हुड इमेज है।
रॉबिन हुड नहीं है, उसका बाप है वो।
आप कॉफ़ी वाले एक्टर हैं या चाय वाले एक्टर?
देखिए, मैं लंच तक चाय वाला हूँ।
जी। आपके बाबूजी ने आपका नाम मनोज कुमार एक्टर के नाम पे रखा क्योंकि वो उसके उनके फ़ैन थे।
एक्टर के नाम हाँ, मनोज जी के नाम पे रखा था। तब शायद मैं अकेला ही मनोज था बिहार में, लेकिन उसके बाद इतने मनोज हुए, इतने मनोज हुए कि आज मनोज पंचर वाला, मनोज चंपारण मीट वाला, मनोज लिट्टी वाला।
जी। देखिए Manoj Bajpayee तो एक ही है।
<laughs> वो तो ठीक है।
जुनून में जिद ज़रूरी है या पागलपन ज़रूरी है?
मैं तो माँ से इतनी मार खाई है सिर्फ जिदपने के कारण।
जी।
जी, मेरी माँ मारती रहती थी, मैं हटता नहीं था। आप सोचिए, मेरे निशान पड़ जाते थे।
राम गोपाल वर्मा या अनुराग कश्यप? कोंकणा सेन शर्मा या तब्बू? मैं नेताओं का किसी का नाम नहीं लूंगा कि कौन सा।
नहीं, चुनाव का माहौल है, देखो आचार संहिता लगी हुई है अमीश।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो मैं नेता का नाम ही नहीं लूंगा, इसलिए इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ।
अभी राजनीति वाली बात अमीश करेंगे और मैं इस अंधेरे में गायब हो जाऊंगा। <laughs>
आज मेरे साथ इस एडिशन में एक ऐसी शख्सियत है जिनको मुझे लगता है कि कोई परिचय की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन उनके बारे में हर कोई जानना सुनना बहुत पसंद करता है। बड़े डाउन टू अर्थ हैं और जिस तरह की उन्होंने काम किया है या फिर कहें तो जिस तरह की फिल्में करी हैं, वो अपने आप में उन्होंने अपना अपना bollywood में एक अपना नाम और मुकाम बनाया है। मेरे साथ मौजूद हैं, मैं कहूँगा कि हर दिल अजीज़ Manoj Bajpayee साहब। मनोज भाई, आपका अभिनंदन है।
धन्यवाद।
देखिए, मैं बड़े सारी पॉलिटिकल इंटरव्यूज़ करता हूँ, अभी पीछे प्रधानमंत्री का इंटरव्यू करके आया था, और लेकिन आपका इंटरव्यू करने को मैं अपने लिए एक लर्निंग एक्सपीरियंस मानूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि आप ज़मीन से उठ के आए और आपने अपना एक मुकाम बनाया।
<laughs> जी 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 जी, thank you. जी जी,
इसके लिए सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
thank you.
आप जहां से आए और जहां पहुंचे, बहुत विरले लोग होते हैं जो मेहनत मशक्क़त करके, देखिए मेहनत बहुत लोग करते हैं, लेकिन ईश्वर की कृपा जो है वो कम लोगों पे हो पाती है और आप पर वो हुई।
जी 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 जी
1993 में आपने अपना फिल्मी करियर शुरू किया और आज यहाँ तक आप पहुँचे।
जी।
कभी जीवन में सोचा था ट्रेन में बैठते हुए, बस में आते हुए कि Manoj Bajpayee आज इस मुकाम तक पहुंचेगा कि लोग भी बोलेंगे कि भाई कमाल हो गया?
नहीं नहीं यार, मैं बिल्कुल नहीं सोचा था ये। हम तो थिएटर कर रहे थे दिल्ली में और शेखर कपूर जी के कहने पे हम लोग मुंबई आए और बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि हम दस फिल्म भी कर पाएंगे। और आज अचानक से मुझे पता चलता है कि मैंने सौ प्रोजेक्ट का मैं हिस्सा हो चुका। तो एक चमत्कार है मेरे जीवन में। बिल्कुल सही कहा आपने, मेहनत तो, तो हर कोई करता है, आ, लेकिन कहीं ना कहीं एक चमत्कार हुआ। मेरे साथ के तीस साल गुजर चुके और सौ सौ प्रोजेक्ट हो गए।
और लोग, लोगों से प्यार लगातार मिलता मिलता रहा है। चाहे भले ही कितनी भी कठिनाई आई, लेकिन ऊपर वाले ने जो है हमेशा जो है वो वापस से उठ करके दौड़ने की ऊर्जा दी, शक्ति दी और तभी यहाँ तक मैं पहुँच पाया हूँ। इसको जो भी अचीवमेंट किसी का भी हो, चाहे Manoj Bajpayee का हो, उसमें भाग्य एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है बहुत ज़्यादा।
बिल्कुल सही। आप मानते हैं भाग्य को?
और और मेरा अपना मानना है कि अगर आपको दम है कि आपके करने से हो रहा है तो कभी सोच के देखिएगा कि आपके करने से पहले कुछ नहीं हो रहा था और अचानक से चीज़ें क्यों हो रही हैं। तो जवाब उसी में छुपा है, आपके जीवन में ही छुपा है। आ, आ, लेकिन इंसान की प्रवृत्ति ऐसी होती है कि जब वो अच्छा करने लगता है तो उसको लगता है उसके ही करने से सब कुछ हो रहा है, और जब बुरा समय आता है तो उज्जैन के महाकाल के दरवाजे पे पाया जाता है।
जी जी सही बात है।
<laughs> तो अगर वो दरवाजे पे लगातार खड़े खड़े होता रहे हर परिस्थिति में तो शायद चीज़ें और आसान हो जाए।
तो आप भाग्य को भी मानते हो, विधाता को भी मानते ही हो, कर्म फल भी मानते हो।
कर्म, हाँ, विधाता को मानता हूँ, कर्म फल भी मानता हूँ और कर्म भी, कर्म में भी विश्वास रखता हूँ। ये देखिए जो लिखा है वो तो होगा। मैं आ, बड़ा पॉपुलर सा श्लोक है जो गीता से हर कोई वाच देता है, सुना देता है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो आपके हाथ में तो सिवाय कर्म के कुछ है नहीं, प्रभु ने दिया ही नहीं है। और ऊपर वाला कहता भी है और ज्योतिष में भी कहते हैं कि 20% आपको दिया गया है जो आप काम से और अपनी आदत से चीज़ों को बदल सकते हैं, 20%। तो 20% जो हाथ में है उसको तो हम कम से कम इस्तेमाल कर लें कि हम कुछ बदल पाएँ। तो उसी कड़ी में भगवान ने एक और चीज़ दी मेरे साथ में कि मेहनत करने की अथाह ऊर्जा, कभी ना टूटने की शक्ति, जिसके कारण मैं यहाँ तक पहुँच पाया।
ये मेहनत तो बहुत ज़रूरी है। अच्छा एक बात बताइए, ये सौवीं फ़िल्म ही आपको अपनी वाइफ की फ़िल्म करनी थी?
<laughs> नहीं।
ये ये क्या आपने मन में सोच रखा था या फिर ये विधि का विधान था, या आपकी धर्मपत्नी ने बोला था कि सौवीं फ़िल्म तो मैं बनाऊँगी, प्रोड्यूस करूँगी तुम्हारी?
<laughs> नहीं नहीं, देखिए क्या है, उसमें सब कुछ जो है आ, सब सारी चीज़ें बनती चली गई। और पूर्व सिंह कार्की हमारे फिल्म के डायरेक्टर हैं, उन्होंने मेरी कहानी पे अपना दिल, अपने मेरी कहानी पे दिल दे बैठे, वो मेरी उन्होंने मेरी कहानी ले ली।
जी। बिल्कुल भैया जी बन के आए हैं आज आप।
जी जी, पूरा गमछा वमछा और पूरा भैया जी की तरह से आया हूँ मैं आपके दरवाजे पे। आ, <clears throat> लेकिन आ, सारा सेटअप हम कर रहे थे, फिर ओसवाल ग्रुप के लोग वो प्रोडक्शन में आ रहे थे, तो शैल और समीक्षा ने कहा कि हम प्रोड्यूस करना चाहते हैं आपके साथ। तो उनके साथ पुराना संबंध उनके पिताजी के साथ, तो मैंने कहा ठीक है आप लोग कीजिए। फिर विनोद भानुशाली जी आ गए जो उन्होंने बंदा की थी प्रोड्यूस, कि भाई मैं भी रहूँगा। मैंने कहा आप भी आ जाइए। मैं डायरेक्टर, राइटर, एडिटर, ये साउंड, सारी टीम मैंने बंद।
एक बंदा काफ़ी आपकी बड़ी शानदार फिल्म थी, मतलब बहुत, मतलब आपने ऐसी पहली फिल्म थी जो ओटीटी पे आई और उसको थिएटर में रिलीज करना पड़ा।
बहुत बहुत धन्यवाद। थिएटर जी,
शानदार, शा, मतलब शानदार फिल्म थी वो।
जी जी जी
और देखिए हम जो पत्रकार होते हैं ना, ये बड़े कंजूस होते हैं, तारीफ नहीं करते।
जी, तारीफ नहीं करते।
और ये, और मैं ये बात मानता हूँ, और इतनी कंजूसी करते हैं ना, हम किसी नेता की तारीफ नहीं करते, हमको क्रिटिसाइज करना है, हमें एक्टर को भी क्रिटिसाइज करना है, हम आ, हम क्रिटिसाइज करने को अपना राइट मानते हैं।
जी जी। <laughs> जी जी हाँ।
लेकिन मुझे लगता है कि आज के युग के अंदर यू शुड, देखो नेगेटिविटी हर जगह है, आपको पॉजिटिविटी रखनी चाहिए।
जी जी। हम्म। जी।
जिस व्यक्ति ने अच्छा काम किया और वो काम आपको बोलना चाहिए।
जी जी जी। जी जी।
मेरे एक बॉस होते थे, एक कहानी बताना चाहता हूँ थोड़ी दो सेकंड।
हाँ जी सुनाइए, हाँ सुनाइए सुनाइए।
तो मैंने उनसे पूछा कि भाई पत्रकारिता में आया हूँ तो सबसे बड़ा रूल क्या है पत्रकारिता का?
जी।
तो उन्होंने बोला कि amish devgan जिसकी फ्रंट पेज पे स्टोरी है वही उस दिन का बॉस है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो बोला इसमें कोई गोले मत रखना कि आज तुम जो हेडलाइन, जो पत्रकार हेडलाइन लेके आया है वो उस दिन का बॉस है, उस बात को रियलाइज़ करना, जब भी मन में कभी धारणा है तो इस बात को सोच लेना।
जी जी जी।
और मैंने उस बात को गांठ बांधा, शायद और आज मुझे तेईस साल हो गए हैं और मुझे लगता है कि मैं उसको बहुत ही निष्पक्षता के साथ फॉलो करता हूँ।
जी। हम्म हम्म। जी जी। जी जी।
लेकिन आप अपनी बात कर रहे थे, और क्या आपको लगता है कि आप, एक सवाल बड़ा लाइट ही सवाल है कि आप कॉफ़ी वाले एक्टर हैं या चाय वाले एक्टर हैं?
देखिए मैं लंच तक चाय वाला हूँ।
जी।
<laughs> लंच के बाद मेरी फास्टिंग शुरू होती है।
अच्छा।
तो फास्टिंग जब शुरू हो जाती है तो ब्लैक कॉफ़ी या फिर ग्रीन टी, ये दो चीज़ें हैं जो मेरे फास्टिंग के साथ में बिल्कुल सामंजस्य है उनका।
अच्छा,
तो ये दो चीज़ें मैं लेता हूँ। नहीं तो जब तक मैं खा सकता हूँ वो दो ढाई बजे तक, उस समय तक मैं मसाला चाय अदरक के साथ में और
अदरक कूट के मतलब वो
हाँ बिल्कुल कूट के, मतलब मसाला चाय मुझे बहुत पसंद है। कम दूध, हाँ दूध ज़्यादा दूध नहीं होनी चाहिए, फिर चाय का मज़ा चला जाता है।
कम दूध,
तो आ, उस हाँ कड़क चाय पीना मुझे बहुत पसंद है।
कड़क चाय पसंद है। आपके बाबूजी ने आपका नाम मनोज कुमार एक्टर के नाम पे रखा क्योंकि वो उसके उनके फैन थे?
एक्टर के नाम, हाँ, मनोज जी के नाम पे रखा था और मैं मनोज कुमार जी से जब भी मिला तो मैंने उनको यही बोला और बहुत आशीर्वाद भी दिया लेकिन उन्होंने। आ, लेकिन बाबूजी ने नाम तो जब रखा था तब शायद मैं अकेला ही मनोज था बिहार में, लेकिन उसके बाद इतने मनोज हुए, इतने मनोज हुए कि आज मनोज पंचर वाला, मनोज चंपारण मीट वाला, <laughs> मनोज लिट्टी वाला, <laughs> मनोज मनोज होसी, मनोज होजियरी, मनोज क्लॉथ मर्चेंट, है ना, मनोज पान वाला, तो आपको बहुत मनोज मिलेंगे।
<laughs> जी। देखिए Manoj Bajpayee तो एक ही है।
<laughs> तो तो ठीक है, मनोज नाम बहुत कॉमन है बिहार में।
आपकी फ़िल्म के बारे में बात करते हैं, जो भैया जी फ़िल्म आ रही है, आपकी वाइफ ने इसको प्रोड्यूस किया है, इसमें आपकी रॉबिन हुड इमेज है,
<laughs> उसको कहते हैं कि मतलब वो विलन बोलता है तो वो क्या रॉबिन हुड है, तो उसका पंडित बोलता है रॉबिन हुड, रॉबिन हुड नहीं है, उसका बाप है वो। <laughs> तो एक ऐसा आदमी है जो समाज और गांव और परिवार को साथ लेके चलता है, तो सबका कल्याण करने वाला आदमी है।
फैमिली मैन है।
लेकिन जब उसका जो उसका पास्ट है वो उतना ही भयावह भी है उस आदमी का।
जी।
अब वो उस पास्ट में वापस नहीं जाना चाहता है, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी बनती हैं जहाँ पे वो क्या पास्ट पे जाएगा या नहीं जाएगा, ये आपको फिल्म देखनी पड़ेगी।
तो ये फ़िल्म थिएटर्स में रिलीज होगी?
थिएटर्स में 24 तारीख को थिएटर्स में, जी 24 तारीख को थिएटर्स में रिलीज़ हो रही है और बहुत ही बड़े स्तर पे रिलीज़ हो रही है।
चौबीस तारीख। तो आपकी वाइफ आप पे she was kind enough as a producer और she was strict?
वो मैं, मैं नहीं, शबाना जो है वो क्या है उनका कि आ, वो सारे सवाल मेरे ऊपर ही खड़ा करती हैं।
अच्छा,
इतने पैसे क्यों लेते हो? <laughs> मैंने अरे भाई मैं बाकी जगह भी इतने जी इस फिल्म में, और जब उनको मैं हमेशा कहता हूँ इस फिल्म में देखो मैंने मेरे पैसे तुम लोगों ने कितने घटा दिए, तो ये इस तरह की जद्दोजहद और विवाद चलता रहता है परिवार में।
नहीं, इस फ़िल्म में आपने पैसे कहाँ लिए होंगे मतलब? तो इस बार पैसे कहाँ लिए होंगे आपने? वाइफ से कौन पैसे ले रहा है?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है।
देने ही पड़ते हैं।
नहीं भाई, आ, अपनी कंपनी में मैं एक्टर हूँ जी, वो इस बात का पूरा ख्याल रखा जाता है जी।
जी। एक घर से निकल के दूसरे घर में जाने।
ऐसा भी नहीं है, आजकल की आधुनिक महिलाएं ऐसे नहीं नहीं मानती हैं। <laughs>
जी। तो एक बात बताइए, जो मुझे समझ आ रहा है, आपको गिर के खड़े होने में मजा आता है?
हम्म, बहुत मज़ा आता है मुझे, और मुझे सबसे मज़ा आता है जब मैं गिरूं और आसपास वाले कहना शुरू कर दें कि अब वो ख़त्म हो गया, <laughs> तो मुझे बड़ा मज़ा आता है।
खत्म हो गया अभी।
क्योंकि मुझे बहुत सारे बहुत सारे एक बार नहीं आया।
अच्छा, प्रोफेशनल करियर में भी वो दौर आया जब
अगर आप मेरे पूरे की पूरी आप मेरी आ, मेरी मेरा पूरा जो एक जीवन चरित्र देखें चरित्र, हाँ, तो आपको पता चलेगा कि ये कई बार ख़त्म हुआ ये आदमी।
एक मेरी ऑब्जर्वेशन है। जी जी। एक मेरा ऑब्जर्वेशन है, आपकी सत्या आई, एक हाई पॉइंट आया।
हाँ हाँ हाँ
और मैं बताऊं, मैं बिल्कुल फिल्मों के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ता, लेकिन ये जो क्योंकि मैंने आपको देखा, जितना समझा, सत्या आई, आपका एक हाई पॉइंट आया, फिर आपका एक लो पॉइंट आया, राजनीति आई, आपका ज़बरदस्त हाई पॉइंट आया, आपने शानदार काम किया, उसके बाद फिर थम गया, फिर तो उसके बाद फिर एक उठान आया,
हाँ जी जी हम जी जी हाँ हाँ जी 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 फिर थम गया। जी जी फिर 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 सत्यमेव जयते सुपरहिट हुई तो थोड़ा उठान आया। वहाँ से जो सत्यमेव जयते और बाकी फिर उसके बाद सत्यमेव जयते के बाद फैमिली फैमिली मैन आ गई।
फिर तो फैमिली मैन उसके बाद।
तो उस समय से चीज़ें जो है अपना ठीक ठाक चल रही हैं।
पर एक टाइम था आपके पास भी काम नहीं था,
बिल्कुल ही नहीं था, बिल्कुल ही नहीं। सुबह उठ करके ना, हाँ हाँ एक्टर बहुत बढ़िया है, लेकिन यार फ़िल्में नहीं चली उसकी।
बस सब कहते थे Manoj Bajpayee एक्टर बहुत बढ़िया है।
फ़िल्में बहुत गलत चूज़ कर तो होता है क्या कि जब चीज़ें चलती नहीं हैं तो उसमें मीन में निकालने वाले तो आ ही जाते हैं।
एक इंटरेस्टिंग मुझे, क्योंकि मैंने अटल जी को भी कवर कराया, वो अटल बिहारी वाजपेयी को, तो अटल बिहारी वाजपेयी ने पार्लियामेंट में एक बार ही बोला था कि ये सब लोग बोलते हैं कि बीजेपी पार्टी खराब है लेकिन वाजपेयी बहुत अच्छा है। बोले ये अच्छे वाजपेयी का तुम क्या कर रहे हो, मतलब उनको कोई प्रधानमंत्री बनने नहीं दे रहा था।
हाँ हाँ।
तो Manoj Bajpayee एक्टर बहुत अच्छा है लेकिन कोई फ़िल्में नहीं दे रहा है,
हाँ हाँ। कोई फ़िल्म नहीं दे रहा, कोई काम नहीं दे रहा। हाँ तो वो ये ये एक मैं तो हमेशा कहता हूँ कि सत्या के बाद इंडस्ट्री तो सेलिब्रेट कर रही थी, लेकिन इंडस्ट्री को पता ही नहीं था कि इस आदमी का करना क्या है। ना ये विलन लगता है, ना ये हीरो लगता है।
ना हीरो लगता है। अच्छा, एक bollywood के अंदर कोई बड़ा एक्टर छोटा एक्टर होता है,
होता है ना सर, बड़ा स्टार और छोटा एक्ट और छोटा एक्ट छोटा स्टार और छोटा एक्टर होता है, बड़ा स्टार और बाकी एक्टर होते हैं।
छोटे स्टार, अच्छा
तो बड़ा स्टार जो है वो वो प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर होता है, बाकी सब जो है इधर उधर की मिनिस्ट्री मिली होती है।
होता है, एक डिफरेंस है जी। लेकिन ओटीटी ने तो सब बराबर कर दिया है मामला।
देखिए,
ऐसा ऐसा पब्लिक को तो लगने लग गया है।
हाँ।
और मैं ये कोई स्टेटमेंट नहीं दे रहा, लेकिन रियलाइज कर रहा हूँ कि मुझे लगता है राजेश खन्ना जी बहुत बड़े सुपरस्टार रहे, अमिताभ बच्चन साहब सुपरस्टार रहे, सुपरस्टार रहे, शाहरुख खान बहुत बड़े एक्टर रहे, सलमान खान बहुत बड़े एक्टर रहे, अक्षय कुमार अच्छे एक्टर है, ऐसा नहीं है मतलब।
बिल्कुल। जी, बहुत बड़े, बहुत बड़े, बहुत बड़े। जी नहीं, सलमा सलमान जी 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 जी।
लेकिन अब वो सुपरस्टारडम मुझे नहीं लगता शायद
आप सही कह रहे हो कि अब जो स्टार्स बनेंगे वो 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 सुपर स्टारडम को शायद नहीं देख पाएँ जो बाकियों ने देखा, क्योंकि उसका सीधा सा सीधा सा है कि अब इतने सारे एवेन्यूज़ आ गए एंटरटेनमेंट के कि छोटे छोटे मोटे छोटे बड़े थोड़े स्टार हर एवेन्यूज़ पे आ गए। कोई यूट्यूब स्टार है, कोई टिकटॉक स्टार है, कोई इंस्टाग्राम स्टार है, कोई फेसबुक स्टार, तो आ, कोई रियलिटी शो का स्टार है, और सबको तवज्जो, सबको कैमरास जो हैं चेज़ कर रही हैं।
अपॉर्चुनिटीज बहुत मिली
अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हुई हैं। ओटीटी पे इतने लोगों को काम मिल रहा है और वो घरों घर तक, लोगों लोगों तक पहुँचे हैं। जो ओटीटी पे एक काम जो पॉपुलर होता है, आप यकीन नहीं कर सकते हैं कितने लोग उसको देखते हैं।
नहीं, और अच्छा काम भी यार कर रहे हैं।
जो थिएटर में, थिएटर जो है या सिनेमा जो है थिएटर में, वो उसको सोच भी नहीं सकता है।
और एक टाइम होता था छोटा पर्दा बड़ा पर्दा, मतलब डिफ्रेंशिएट किया जाता था टीवी, और इस बात को बिल्कुल फैक्चुअली टीवी एक्टर्स को they were look down,
जी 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 ji बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन आज के तारीख में आ, जैसे या every big star is on on OTT, every big star is on हाँ सोशल मीडिया।
every big star is on TV, TV basically.
अभी अभी वो समय बदल गया। अभी ओटीटी ने आ, आ,
अच्छा, आपको रियलाइज होता है कि ओटीटी ने आपको एक मतलब एक नए एक नए स्टारडम पे पहुंचा दिया है?
मुकाम दिया। नहीं बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जब Why not, ये फैमिली मैन प्लस उसके बाद जितने काम किए मैंने लगातार जो जो मेरी फ़िल्मों को लोगों ने देखा, सीरीज़ को देखा, जो सारे सक्सेसफुल हुए, उसके कारण आ, मैं घरों घरों तक पहुंचा।
Do you realise it? डायल हंड्रेड साइलेंस टू।
जी जो, जो ये आपको north south east west overseas मैं कहीं भी जाता हूँ, सब न सिर्फ ये वाला काम लोगों ने देखा है बल्कि पीछे जाकर मेरे काम को ढूंढ ढूंढ के देख रहे हैं।
आजकल का माहौल आपको कैसे दिख रहा है?
कैसे दिख रहा है मतलब इसका मतलब क्या?
मतलब मतलब कि मतलब क्या दिख रहा है चुनावों के अंदर? कुछ दिख रहा है आपको? कुछ महसूस हो रहा है?
ये कमाल का चुनाव हो रहा है।
कमाल का चुनाव हो रहा है,
यहाँ पे जो जनता है ना बोल ही नहीं रही है।
बोल ही नहीं रही है, एक्शन कर रही है सीधा।
वो क्या एक्शन करेगी नहीं, वोटिंग परसेंटेज देख कर भी आपको लगता है कि एक्शन भी नहीं हो रहा है।
ये तो, पर आपको लगता है वोट डालना चाहिए जरूर,
देखिए वो तो प्रजातंत्र का पर्व है, आ, वोट देंगे तभी ये जिंदा रहेगा। पाँच पाँच साल में ये समय आता है, लेकिन वोटिंग परसेंटेज अगर नीचे जा रही तो उसका कारण क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा है।
बहुत जरूरी बात।
क्या ये <laughs> क्या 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 ये तापमान है या फिर कुछ और कारण है, क्या है ये तो मैं नहीं जानता।
ये तो पार्टियों को भी समझ में नहीं आ रहा है, सब पार्टी अपनी तरफ मोड़ लेती है इसको।
मैं ग्राउंड पे काम करता नहीं हूँ, मैं तो आप ही लोगों के प्रोग्राम को देखता हूँ और ये बातें सब सोचने समझने की कोशिश करता हूँ।
अच्छा, आखिर में ये एक रैपिड फायर राउंड है, तो कुछ कुछ सवाल आपसे मैं पूछूंगा।
हाँ हाँ,
राम गोपाल वर्मा या अनुराग कश्यप?
राम गोपाल वर्मा,
गैंग्स ऑफ वासेपुर या फिर सत्या?
सत्या।
कोंकणा सेन शर्मा या तब्बू?
तब्बू मेरे दोस्त है तो I go with Tabu.
अच्छा, आज के युग में रणवीर सिंह, रणबीर कपूर या पंकज त्रिपाठी?
Pankaj Tripathi.
पंकज त्रिपाठी। मैं नेताओं का किसी का नाम नहीं लूंगा कि कौन सा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो मैं नेता का नाम ही नहीं लूंगा, इसलिए इसलिए आपसे पूछ रहा हूं कि आपको आजादी के बाद कौन सा नेता आपको इन्फ्लुएंस करता है, आपको लगता है कि जो प्रधानमंत्री भी रहा हो, कौन सा ऐसा नेता जिसको आपको लगता हो कि हाँ यार ये इस बंदे में दम था?
नहीं, चुनाव का माहौल है, देखो आचार संहिता लगी हुई है अमीश। अब प्रधानमंत्री ना भी रहे हो तभी चलेगा।
हाँ तभी, हाँ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति रहे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी जी, और हमारे हमारे इलाके से आते हैं तो एक एक अलग तरीके का मैं कनेक्शन देखता हूँ और जिस तरीके से उनके कारण उस इलाके को जो महत्व मिला, जो राष्ट्रीय पटल पे उसका नाम हुआ उस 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 क्षेत्र का, ये उनके कारण ही हुआ।
जी,
और बड़े अनुशासन वाले आदमी थे, बड़े पढ़े लिखे आदमी थे। तो हम जब बड़े हो रहे थे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में हमें कहा जाता था कि पढ़ो, हमें बोला जाता था कि इनके बारे में जानो, क्योंकि हमारे इलाके से, हमारे क्षेत्र से एक महापुरुष महापुरुष पर पैदा हुए थे।
बहुत लर्नेड, बहुत बहुत लर्नेड आदमी थे।
जी
2021 का साल आपके लिए कठिन साल था और आपके पिता दुनिया छोड़ के चले गए थे और तब आप उनके पास नहीं थे।
जी जी हम्म हम्म।
आपको फ़ोन क्यों करना पड़ा था उन्हें?
मेरी छोटी बहन ने कहा, क्योंकि मैं जाता आता था दिल्ली और जाता था, तो और एक समय आया जब मेरे पिताजी पूरे आ, आ, जिसे कहें कोमा भी नहीं तो पूरे तरीके से बेहोशी की हालत में थे और डॉक्टर ने भी कह दिया था कि भाई आ, सब कुछ तो ठीक है, लेकिन फिर भी ये हालत है, तो हमें लगता है कि अब ये इनका जीवन जो है अब यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, ये कभी भी जा सकते हैं। ये करते करते काफ़ी महीने गुजर गए और बहुत तकलीफ़ में थे वो।
अच्छा।
तो पूरा परिवार उनसे जाके बोलता था कि आप जो है शरीर छोड़ दीजिए, आप किस मोह माया में हैं। वो जबकि वो बेहोशी में थे और तब भी कुछ नहीं हो पा रहा था। मैं आता था, फिर दो दिन में चला जाता था और वापस शूटिंग पे, किलर सूप की शूटिंग कर रहा था मैं कोची से करीब चार घंटे दूर। तब मेरी बहन को अचानक ऐसा लगा, छोटी बहन को, कि मेरे पिताजी मेरे बहुत करीब थे, तो उनको लगा कि शायद ये मनोज भैया के आने का इंतज़ार कर रहे हैं।
हाँ।
तो उन्होंने कहा कि भैया आप इनको बोलिए, आप इनको बोलिए, हम सब लोग बोलते हैं कि इतनी तकलीफ़ में हैं, अब ये शरीर छोड़ दें, क्योंकि हम हम लोगों से तकलीफ़ इनका देखा नहीं जा रहा है। और कुछ सालों से वो तकलीफ़ में थे। तब उन्होंने मुझे फ़ोन दिया और मुझे बोलना पड़ा मैं अपने पिता को कि आप, आप अच्छे पिता थे, आप आ, आप अच्छे बेटे थे, आप अच्छे दोस्त रहे, अच्छे पति रहे, आपने सब कुछ किया हम लोगों के लिए, आप अब ये शरीर छोड़ दो, अब ये मेरे ख्याल से अब आपकी आपकी आपका समय यहाँ पूरा हो चुका है, जो भी मोह माया है आप उसको छोड़िए, आगे का शरीर आपका इंतज़ार कर रहा है।
ये आपने
और मैं अगले दिन सुबह, मैं मेडिटेशन के लिए सुबह चार, साढ़े चार बजे, साढ़े चार बजे या पाँच बजे मैं बैठा और मेरा फ़ोन वाइब्रेशन पे था, तो वाइब्रेट करना शुरू हुआ और सुबह का समय था, पौने पाँच, पाँच बजे का। और मुझे ये एहसास था कि इस समय कोई फ़ोन नहीं करता है मुझे। पता नहीं क्या हुआ कि मैंने मेडिटेशन छोड़ दिया और मैंने फ़ोन की तरफ देखा तो मेरा छोटा भाई वो फ़ोन कर रहा था। मुझे एहसास हो गया। मैंने फ़ोन उठाया तो उसने कहा मनोज भैया निकल जाइए। मैंने कहा गए? तो उसने कहा हाँ बाबूजी चले गए।
आप, आपकी बात मान ली।
सो हाँ, मेरे लिए बड़ा कठिन, मैं उस वाक्य को ज़्यादा बात नहीं कर सकता, बड़ी परेशानी होती है।
मैं समझ सकता हूँ, मुझे भी बहुत, जब मैं आप बता रहे हो तो मैं खुद बहुत बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं, मेरे पास भी अगला क्या पूछना है शायद मैं भूल गया हूँ, ब्लैक ब्लैंक आउट, ब्लैकआउट जिसे कहते हैं, वो इस तरह का हो जाता है।
हाँ हाँ जी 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 <laughs> समझ जी मेरा असिस्टेंट था जो वैन में था जब मैं उनको बोल रहा था, और मैंने अपने असिस्टेंट को दूर देखा तो मेरी बातचीत सुन रहा था और वहाँ पे वो ज़मीन पे बैठ करके दहाड़े मार के रो रहा था, मेरी सिर्फ बात सुन करके। लेकिन चूंकि मैं बोल रहा था और मैं पूरे ईमानदारी से बोल रहा था और मैं बाबूजी के तकलीफ़ को सोच के बोल रहा था, तो मैं उतना डिस्टर्ब नहीं था। मैं सिर्फ था कि ये किसी तरह से अब इस तकलीफ़ का अंत हो इनका।
ये चले जाए। <clears throat> उस समय मुझे नहीं लगा था कि उनके जाने के बाद मैं कई सालों तक उनको मिस करूँगा। और जब भी आप मित्र लोग जो है बोलते हो वाक़या तो मेरे लिए बड़ी तकलीफ़ हो जाती है। जी जी।
अच्छा, आमिर खान या शाहरुख खान?
दोनों, मतलब शाहरुख वैसे मतलब उसको जानता हूँ मैं, थो, थोड़ा बहुत जानता हूँ, मतलब हम लोग एक दूसरे को के साथ में एक डेढ़ साल रहे थे एक थिएटर ग्रुप में, तो जाहिर सी बात है कि मैं उसी का नाम लूँगा।
जी चलिए, आपने हमें इतना समय दिया और काफ़ी दिल की बात करी और मुझे भी उम्मीद है कि आपने भी मुझे अक्सर बड़ी हार्ड न्यूज़ पढ़ते हुए देखा होगा। इस तरह का संवाद
<laughs> हमेशा डर लग रहा था कि अभी राजनीति वाली बात अमीश करेंगे और मैं इस अंधेरे में गायब हो जाऊंगा।
आज के युग का आपको कोई नेता पसंद नहीं है,
<laughs> यार आज के युग में दिक्कत क्या है ना कि जैसे ही आप पसंद करना शुरू करते हो फिर वो अगले दिन नहीं, अगले दिन जो है वो निराश कर देता है।
फंस जाते हो।
हर नेता के साथ यही होता है। तो इसीलिए मैंने, आप राजनीति, आप लोग पूछते हो ना राजनीति में जाओगे कि नहीं जाओगे, मैं कहता नहीं जाना है मुझे।
अब किसी ने राज्यसभा दे दी तो क्या करूंगे?
क्या करूँगा मैं?
मना कर दूंगा।
हाँ मतलब या देखो यार भैया, मैं तो सोच रहा हूँ कि अपने दस साल बारह साल के बाद आ, काम कम करके मैं ऋषिकेश में घर लूँ और वहाँ पे अध्यात्म में को अपना समय दूँ, है ना। मेरा मेरा मेरी बड़ी इच्छा है, दिली इच्छा है आ, कि मेरा जीवन समर्पित हो अध्यात्म की तरफ। आ, देखते हैं आगे क्या होता है भविष्य।
आप लिख लिखते भी हैं?
थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, थोड़ा ऐसा कुछ लिखा नहीं कि मैं बोलना चाहूँ, लेकिन वो जो जो लिखता हूँ मैं वो बड़ा व्यक्तिगत होता है, वो सब वो सब चीज़ें डरती।
कुछ लिखा, कुछ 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 बोलना चाहेंगे या कुछ कुछ मन में हो, कुछ मन में हो जिसको आप आखिर में बोलना चाहें हमारे दर्शकों के लिए?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि आ, आ, चुनाव का माहौल है, आ, मैं आपको खुश कर देता हूँ।
जी।
चुनाव का माहौल है, पाँच साल के लिए जो भी नेता चुनिए ऐसा चुनिए जो आपकी सोचता हो और जो इस देश के लोगों के बारे में सोचता हो और एक ऐसा देश बनाए जो इस विश्व में सबसे शांतिप्रिय हो, जो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट सबको साथ लेके चले।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ आने के लिए और आपके साथ बात करके एक लर्निंग एक्सपीरियंस रहा मेरे लिए भी। और आप बहुत बहुत मेहनती, बहुत बहुत काबिल व्यक्ति हैं और ईश्वर आपकी रक्षा हमेशा करता रहे।
आपके लिए भी मैं यही दुआ करता हूँ और मैं आपसे कहूँगा आप सब परिवार और पूरे दोस्तों के साथ भैया जी 24 मई को ज़रूर जाइए देखने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs>
और आपकी फिल्म हो और लोगों को बोलना पड़े देखने के लिए, देखिए आप जो है वो एक कल्ट एक्टर हैं और मैं सामान्य तौर पे नहीं बोलता, इसलिए बोल रहा हूँ आप हैं, इसलिए अब जब व्यक्ति अच्छा हो तो उसको थोड़ी तारीफ स्वीकार करनी चाहिए।
Thank you, thank you, thank you, thank you. नहीं, मैं स्वीकार कर रहा हूँ सर, मैं मैं सर झुका के स्वीकार कर रहा हूँ।
जी, और आपकी फिल्म अच्छी चले।
जी जी जी, thank you.
देखिए 24 मई को आपका नतीजा आएगा, 4 जून को नेताओं का नतीजा आएगा, तो दोनों का इंतजार है। चलिए, तो फिलहाल आपका धन्यवाद, आपका समय देने के लिए हमें धन्यवाद, थैंक यू.